नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने चैनल Rajiv competitive classes में। यहाँ पर देखिए आज का सुबह सुबह महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण अपडेट है। सबसे पहले आपको हैप्पी न्यू ईयर सारे लोग को। यहाँ पर देखिए आज का जो अपडेट है ये आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। यहाँ पर देखिए क्या है कि माध्यमिक के गणित में अब तक नहीं आया कोई भी अभ्यर्थी। यहाँ पर बीपीएससी की दूसरे चरण की शिक्षक भर्ती परीक्षा में सफल 80% से अधिक अभ्यर्थी की रविवार तक जिले में कॉउंसलिंग पूरी हो गई। नौवीं दसवीं के लिए सबसे कम 59% अभ्यर्थी की कॉउंसलिंग हुई है। इसमें गणित कॉउंसलिंग नहीं कराई है। जिले में गणित के लिए 96 सीट आवंटित है। छठी से आठवीं वर्ग में 71% अभ्यर्थी की कॉउंसलिंग हो चुकी है। तो ग्यारहवीं बारहवीं में 94% अभ्यर्थी ने कॉउंसलिंग करा ली है। जिले में कुल लक्ष्य 3689 शिक्षकों की कॉउंसलिंग का था, जिसमें उनतीस बेरासी की कॉउंसलिंग हुई है। छठी से आठवीं में दस सौ इकहत्तर, नौवीं से दसवीं में 487 और दसवीं से बारहवीं में चार, यहाँ चौदह चौबीस और शिक्षकों की कॉउंसलिंग हुई है। वहीं अभी वहीं कॉउंसलिंग हुई है। वहीं अभी 707 अभ्यर्थी बच गए हैं। इसमें यहाँ पर देख लीजिए छठी से आठवीं में 428, नौवीं दसवीं में 275 और ग्यारहवीं बारहवीं के लिए 131 अभ्यर्थी हैं। पहले चरण के 105 अभ्यर्थी की कॉउंसलिंग पहले चरण में, यहाँ पर पहले चरण के सप्लीमेंट्री रिजल्ट में चयनित 105 अभ्यर्थी ने कॉउंसलिंग हुई है। जिले में 140 शिक्षकों की कॉउंसलिंग होनी है। इनमें से 35 शेष बचे हैं। 25 दिसंबर को सर्वाधिक पचासी शिक्षकों की कॉउंसलिंग हुई है। अलग अलग दिनों में 20 अभ्यर्थी की कॉउंसलिंग हुई। यहाँ पर देख लो, निर्देश 1 जनवरी से कक्षावार ब्यौरा पंजी में दर्ज करेंगे शिक्षक। किस दिन किसने किस घंटी में कौन सी कक्षा ली, इसकी जानकारी कमेंट में भरेंगे। और इधर देख लो, यहाँ पर बात आती है कि सामान्य सामान्य व उर्दू विद्यालय के लिए अलग अलग है अवकाश कैलेंडर, ठीक है। बहुत सारे ऐसे करके बहुत सारे अपडेट है, एक एक करके समझते हैं। अवकाश के दिन भी बीपीएससी अध्यापक भर्ती परीक्षा में सफल 89 अभ्यर्थी की कॉउंसलिंग। यहाँ पर बीपीएससी अध्यापक नियुक्ति दूसरे चरण में चयनित उनतीस बेरासी अभ्यर्थी की कॉउंसलिंग पूरी। बीपीएससी फेज दो में पैंतीस सौ अभ्यर्थी की होनी है कॉउंसलिंग। छह दिनों में मात्र सत्रह सौ सत्तर ने ही कराई कॉउंसलिंग। अवकाश के दिन भी बीपीएससी अभ्यर्थी परीक्षा में सफल, ये तो बता दिया। शिक्षक कॉउंसलिंग अब तेरह जनवरी तक होगी। यहाँ पर जो ये महत्वपूर्ण बात है, जो बीपीएससी से चयनित हो गए हैं 2.0 में जो अभ्यर्थी चयनित हो गए हैं वो 13 जनवरी तक उनका कॉउंसलिंग होगा, ध्यान से देख लें। और अगर यह वीडियो को आप Nios Deled के जो भी अभ्यर्थी हैं वो देख रहे हैं तो Nios के लिए क्या निकल के आया है कि वहाँ नोटिस जारी कर दिया है। बीपीएससी 2.0 में जो भी Nios साथी हैं जिनका कट ऑफ से पार कर रहे हैं उनका सिलेक्शन हो, हो जाना चाहिए, लेकिन यहाँ पर क्या किया है, उनका रिजल्ट रोक दिया गया है और सरकार इस सब का जो रिजल्ट है बीपीएससी उस सब का रिजल्ट रिजर्व रख दिया है। वहाँ आपका आ, कोर्ट से जब आपका फैसला आएगा तो आप लोग का रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। वैसे ही 1.0 का सप्लीमेंट्री रिजल्ट में हुआ है। यहाँ पर सूत्रों के हवाले से खबर आई है कि बीपीएससी अध्यापक नियुक्ति दूसरे चरण में चयनित उनतीस बेरासी अभ्यर्थी की कॉउंसलिंग पूरी। हाई स्कूल प्लस टू शिक्षकों में शिक्षकों की हाजिरी, क्लास संचालन का रहेगा रिकॉर्ड। बीपीएससी अध्यापक नियुक्ति दूसरे चरण में चयनित इतने लोग हैं। बीपीएससी फ़ेज़ दो में पैंतीस सौ अभ्यर्थी की होनी है कॉउंसलिंग, छह दिनों में मात्र सत्रह सौ सत्तर ने ही कराई। यहाँ पर देख लो, एक जनवरी से शिक्षक भर्ती 2.0 के अभ्यर्थी की कॉउंसलिंग यहाँ पर खिरनी घा, घाट स्थित जिला स्थित पदाधिकारी के कार्यालय में होगी। यहाँ पर ऐसे करके बहुत सारे अपडेट हैं दोस्तों, तो आपको पता ही है जो भी न्यूज के माध्यम से, पेपर कटिंग के माध्यम से या फिर कोई भी सूत्रों के हवाले से खबर आती है हमारे चैनल पर उपलब्ध होती है। तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें ताकि जो भी अपडेट आए नियमित रूप से वही डेट पर आपको मिले। तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों, फिर मिलते हैं।
दोस्तों, बिहार विद्यालय परीक्षा समिति पटना द्वारा आयोजित बिहार डीएलएड एंट्रेंस एग्जाम 2024 का अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो आपको चाहिए चक्षु प्रकाशन का गाइड और इसके साथ प्रैक्टिस सेट्स, जहां आपको 3000 प्लस प्रश्न मिलेंगे और 20 प्लस प्रैक्टिस सेट्स, जिससे आप अपनी तैयारी मजबूत कर सकते हैं। तो देर ना करें, आज ही खरीदें चक्षु प्रकाशन का गाइड और प्रैक्टिस सेट्स जो नवीनतम पाठ्यक्रम पर आधारित है। इससे आप बिहार डीएलएड एंट्रेंस एग्जाम की तैयारी कर सकते।